Hi, very good morning to all of you. And जैसा कि टाइटल आप देख रहे हैं तो समझ ही गए होंगे कि आज का जो लेक्चर रहेगा वो Gauss-Divergence Theorem का रहेगा। और जैसे कि आपको पता है कि इससे पहले मैं ये डाइवर्जेंस एंड ग्रेडियंट को एक्सप्लेन कर ही चुका हूँ और यहाँ एक्सप्लेन किया था कि डाइवर्जेंस कब पॉजिटिव होगा और डाइवर्जेंस कब निगेटिव होगा एंड uh, किस केस में ये ज़ीरो होगा, और जो सोलेनॉइडल uh, बोलते हैं कि डाइवर्जेंस जो है वो सोलेनॉइडल है तो उसकी क्या कंडीशन है। तो ये सभी पॉइंट हम लोग लास्ट के जो वीडियो है उसको एक्सप्लेन कर चुके हैं। तो whenever the divergence of any field is equal to zero, that field is known as solenoidal. तो that field here is electric field. So electric field will be solenoidal, right. इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि at that particular point where you are measuring this electric field, there the electric field will be in terms of parallel line, right. So वहाँ जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वो कैसे होगा? वो पैरेलल फॉर्म में होगा, राइट, ऐसे। तो वहाँ पे कोई कर्व शेप नहीं होगी, ऐसे कर्वेचर नहीं आप ऑब्जर्व करेंगे जैसे कि इस पॉइंट पर यहाँ करते हैं, राइट। यहाँ जो है ये इनवर्ड फ्लक्स है, यहाँ ये आउटवर्ड फ्लक्स है। तो आउटवर्ड फ्लक्स जहाँ भी होगा वहाँ जो उसका मैग्नीट्यूड होगा, उसकी जो रिजल्ट होगा वो पॉजिटिव होगा, और जहाँ इनवर्ड होगा, इनवर्ड होगा वहाँ वो जो है वो निगेटिव होगा। तो whenever you get the result of divergence in terms of the positive value uh, from a numerical, that means वो जो वहाँ इलेक्ट्रिक फ्लक्स कंसिडर किया है that is outward direction. So वहाँ क्या हुआ, वो पॉजिटिव चार्ज से आया हुआ। और whenever you get the result in terms of uh, negative, then it means uh, the flux basically is inward and वो जो सो वहाँ आप जो देखते हैं वो फील्ड, वो उसका जो सोर्स रहेगा वो निगेटिव चार्ज रहेगा। तो इसको सिंक भी बोलते हैं, इसको सोर्स बोलते हैं, ऐसा करके। तो ये तीन एक इम्पोर्टेंट पॉइंट थे और इसका सिग्निफिकेंस आप यहाँ पर देख ही सकते हैं। यहाँ कर्व और ये जो पैरेलल लाइन है उसके बेसिस पर ये कुछ छोटा सा कंसेप्ट। अब Gauss-Divergence Theorem क्या है, इसको आज के लेक्चर में हम लोग स्टडी करेंगे और ट्राई करेंगे इसको प्रूव करने का कि इसको कैसे हम लोग प्रूव कर सकते हैं, right. So Gauss divergence theorem का अगर हम स्टेटमेंट लिखते हैं तो ये हुआ क्लोज सरफेस इंटीग्रल, ये close surface integral E dot D S is equal to Volume integral divergence of same field, divergence of E and this dV, right? So this is a mathematical statement of the Gauss divergence theorem. So, uh, here in this video, what is the purpose? Purpose is that you have to understand the physical interpretation of this mathematical equation. So this left hand side and this, uh, right hand side, आप, uh, इस पहली स्टेज पर हम लोगों को क्या करना है कि ये जो मैथमेटिकल इक्वेशन आपको दिखाई पड़ रही है इसकी फिजिकल पिक्चर आपको, अ, ऑब्जर्व करना है। आप मेरा मतलब समझे, फिजिकल पिक्चर क्या होगा, right. So physical picture means कि ये जो इक्वेशन आप लिख रहे हैं लेफ्ट हैंड साइड में, आ, इसका अगर विजुअलाइजेशन करना हो मैथमेटिकली इक्वेशन का तो कैसे करेंगे। तो सबसे पहले पॉइंट यहाँ आया क्लोज सरफेस इंटीग्रल, उसके बाद आया ई डॉट डी एस। तो जब क्लोज सरफेस इंटीग्रल होगा तो यहाँ कुछ एक एग्जांपल लेकर के मैं आपको बता दूँ कि ये रिंग है, तो रिंग में क्या होगा कि ये सरफेस जो है, जो आप देख रहे हैं आउटसाइड में, ये जो लाइन देख रहे हैं, ठीक है, ये एक कनेक्ट है। अगर मैं यहाँ से इसको हटा दूँ तो ये इस तरीके से आपकी एक लाइन होगी सिंपल, और जब मैं इसको यहाँ से ऐसे मोड़ कर ऐसे कर दूँगा तो ये एक तरीके से सर्कल बन जाएगा। इसके अंदर ये जो होगा ये ओपन सरफेस है, राइट। तो बाउंडेड बाय दिस सर्कल जो एरिया है उसको हम ओपन सरफेस कहते हैं। तो this is an example of open surface. तो जो रिंग है, रिंग के अंदर जो सरफेस हुआ उसको आप ओपन सरफेस कहते हैं। लेकिन, अ, जैसे आप यहाँ बोर्ड पर देख रहे हैं तो बोर्ड जो है आपका ये स्क्वायर रेक्टेंगुलर फॉर्म में है और ये सॉलिड है, राइट। तो कोई भी पेपर पीस आप समझ सकते हैं या कोई भी इस तरीके से आयरन की सीट समझ सकते हैं, प्लास्टिक की सीट समझ सकते हैं, किसी मटेरियल की कोई भी चीज़ समझ सकते हैं। तो ये जो पूरा का पूरा यहाँ सरफेस देख रहे हैं किसी एक मटेरियल का है, राइट। और मटेरियल एक इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि आपको विजुअलाइज करने में आसानी रहे कि ये यहाँ खाली नहीं है, तो ये इस तरीके से कोई पीस है, राइट, किसी भी मटेरियल का। तो ये जो सरफेस हुआ अभी आप जो देख रहे हैं, ये सरफेस जो हुआ वो क्लोज सरफेस हुआ, तो ओपन सरफेस क्या है और क्लोज सरफेस क्या है, मैथमेटिकली इनको कैसे डिनोट करते हैं। मैथमेटिकली अगर मुझको ओपन सरफेस को डिनोट करना होगा तो मैं उसको इस तरीके से डिनोट करूँगा, ई डॉट डी एस। तो यहाँ जो ई डॉट डी एस है एक्चुअली वो हम लोग अभी फ्लक्स के लिए यूज कर रहे हैं, इलेक्ट्रिक फ्लक्स के लिए, राइट। जो गॉस थ्योरम है, जो गॉस लॉ है, उसी के अकॉर्डिंग आप लोगों ने जो पहले पढ़ चुके हैं प्लस टू में, तो ये गॉस लॉ है। गॉस लॉ में आपने देखा था किसी एलिमेंट्री एरिया के थ्रू जब इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस को आप number of electric field line को मेजर करते हैं तो वो आपको इलेक्ट्रिक फ्लक्स शो करता है। लेकिन अब यहाँ इस फ्लक्स को आपने बाउंड किया हुआ है ओपन सरफेस के साथ में, तो ये जो ओपन सरफेस है ये इस नेचर का है, ये एक सर्कल में हो सकता है और ये ट्रायंगुलर फॉर्म में हो सकता है, शेप सरफेस का कुछ भी हो सकता है, it does not matter, right. तो लेकिन ये ओपन सरफेस है, तो यहाँ ई डॉट डी एस जो गॉस लॉ है वहाँ से आप इमेजिन कर सकते हैं, गॉस लॉ आपने पढ़ा हुआ है, राइट। तो Gauss law is equal to, जब आप पढ़ रहे थे तो क्यू अपॉन एप्सिलॉन था, ऐसे जब आपने फाइंड आउट किया था। तो अभी हम गॉस लॉ की डिटेल में नहीं जाएंगे, लेकिन the idea of E dot D S is coming from there. तो जो ओपन सरफेस है तो वो किसी भी टाइप का हो सकता है, तो वहाँ से जो टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स गया है, राइट, तो लेफ्ट हैंड साइड उस चीज़ को इंडिकेट करती है। तो ये तो हुआ विजुअलाइजेशन, राइट, कि आपके पास में सपोज किया इस तरीके से कोई बॉक्स है ये, और यहाँ अंदर की साइड में एक पॉजिटिव चार्ज रख दिया, तो ये जो रेड कलर की वॉल है इससे टोटल कितना फ्लक्स बाहर निकला है, राइट। तो उसके लिए आप क्या, कैसे फार्मूला यूज करेंगे, close surface integral E dot D S. तो इस सरफेस के थ्रू मान ली इस सरफेस को हम एस वन बोलते हैं, तो जो फाई एस वन होगा <clears throat> वो आपका इलेक्ट्रिक फ्लक्स होगा, राइट। ये हुआ इलेक्ट्रिक फ्लक्स। तो ये तो रहा लेफ्ट हैंड साइड का जो फिजिकल पिक्चर है उसकी इंटरप्रिटेशन। अब राइट हैंड साइड में देखते हैं कि राइट हैंड साइड में लिखा है ये थ्री इंटीग्रल का नोटेशन जो है वो अगर कहीं भी आपको मिलता है डी वी, उसका मतलब क्या है कि टोटल वॉल्यूम है, राइट, ये वॉल्यूम इंटीग्रल है। तो वॉल्यूम इंटीग्रल जब आप इस फॉर्म में देखते हैं तो डी वी का मतलब हो गया टोटल वॉल्यूम। अब ये बॉक्स यहाँ हम लोगों ने कंसिडर किया और इस बॉक्स में आप जो देख रहे हैं अभी यहाँ सेंटर में ये पॉजिटिव चार्ज है और इस पॉजिटिव चार्ज से जो इलेक्ट्रिक फ्लक्स है वो चारों जितने भी फेसेस हैं, राइट, ये, ये सिक्स फेसेस जितने हैं यहाँ, डिपेंड करता है कि क्या हम लोग क्या कंसिडर करें, प्रॉब्लम क्या है। तो अभी मैं अगर इसी फेस को कंसिडर करता हूँ, राइट, तो यहाँ मुझको phi S one electric flux जो इस फेस से मिला वो इतना मिला। इसको मैं टू नंबर बोलता हूँ, इसको थ्री और इसके इधर फोर और इसके नीचे जो है फाइव है और इधर की साइड में जो ये है सिक्स नंबर फेस है और ये नंबर वन था। तो टोटल जो इलेक्ट्रिक फ्लक्स होगा वो ऐसे ही करके आप इस सरफेस से निकाल सकते हैं, ठीक है, इस सरफेस का जो भी एरिया होगा उसके अकॉर्डिंग। तो यहाँ आप डी एस वन लिख रहे हैं, वहाँ पर आप डी एस टू लिख देंगे, तो टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स ये क्लोज होगा तो ई डॉट डी एस और यहाँ टू, तो यहाँ से जो आपको इलेक्ट्रिक फ्लक्स मिलेगा वो फाइव एस टू होगा। तो जब आप यहाँ डाइवर्जेंस ऑफ ई की बात करते हैं तो डाइवर्जेंस ऑफ ई का मतलब ये हुआ कि वो जो इलेक्ट्रिक फील्ड आपने किसी पॉइंट आप पे मेजर कर रहे हैं, राइट, सपोज किया इस पॉइंट पे इसकी सराउंडिंग में या इसी एक पर्टिकुलर एलिमेंट्री एरिया से आप मेजर कर रहे हैं, ठीक है, तो वो कितना है। लेकिन जब आप पूरे वॉल्यूम की बात करेंगे तो आप पूरे क्यूब की बात करेंगे तो ऑब्वियस है कि यहाँ इस सरफेस से कितना गया, इस सरफेस से कितना गया, इस सरफेस से, तो टोटल जो इलेक्ट्रिक फ्लक्स होगा, right, so phi S one plus phi S two plus phi S three, right, up to the, क्योंकि सिक्स फेसेस हैं तो फाइव एस सिक्स, तो टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स ये आपका सपोज हुआ फाइव। तो फाइव इलेक्ट्रिक फ्लक्स है, इलेक्ट्रिक फ्लक्स का मतलब क्या है, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन, तो total electric field lines, right. So ये जो number of electric field lines है इसी को आप फ्लक्स बोलते हैं। And you know divergence of E क्या है, तो आप पूरे वॉल्यूम के अंदर इस पॉइंट पर, इस पॉइंट पर, जहाँ at every point you have taken the divergence and पूरे वॉल्यूम के अंदर, तो आपको क्या मिल रहा है वहाँ पर, magnitude, number of lines, right. तो वो जो टोटल नंबर ऑफ लाइंस हैं एक्चुअली वो क्या है, वो इलेक्ट्रिक फ्लक्स ही है, total electric flux flux coming out from this जो बॉक्स है। तो यहाँ जो फिजिकल पिक्चर है और जो फिजिकल इंटरप्रेट इंटरप्रिटेशन है, दो पॉइंट की मैंने यहाँ पर बात की, एक फिजिकल पिक्चर और एक इसकी इंटरप्रिटेशन।
तो किसी भी मैथमेटिकल इक्वेशन को हम लोग कैसे समझते हैं, इस पार्ट पर मैंने केवल अभी यही डिस्कस किया है कि आपका जो Gauss divergence ये जो थ्योरम है इसमें ये जो मैथमेटिकल इक्वेशंस हैं ये क्या इंडिकेट करती है। तो लेफ्ट हैंड साइड में जो है वो ये जो सिक्स फेसेस हैं, राइट, आप एक के लिए भी कंसिडर कर सकते हैं या नहीं, नो, क्योंकि यहाँ वॉल्यूम इंटीग्रल की बात की है तो वॉल्यूम इंटीग्रल तभी निकलेगा जब आपके पास में कोई क्यूबिकल बॉडी होगी, राइट, या कोई भी बॉडी हो दैट उसके जो फेस हो वो क्लोज हो तो वो कितना वॉल्यूम जो है कवर करती है, राइट। तो वो इम्पोर्टेंट पॉइंट है। तो लेफ्ट हैंड साइड में तो हुआ इस तरीके से ये कंसेप्ट कि सभी सरफेसेस से आपने इलेक्ट्रिक फ्लक्स को मेजर कर लिया। राइट हैंड साइड में at every point you are basically taking the divergence of that field. So जब ये जितने जितने भी पॉइंट होंगे यहाँ within this volume, right, उन पर आपने क्या किया, डाइवर्जेंस ले लिया। एंड you know कि जो डाइवर्जेंस है उसका रिजल्ट जो है वो एक स्केलर होगा। स्केलर मीन्स एक मैग्नीट्यूड की फॉर्म में आएगा। तो वो जो नंबर आएगा आपके पास में डाइवर्जेंस का रिजल्ट से विद इन दिस वॉल्यूम, ये जो वॉल्यूम आप कंसिडर कर रहे हैं तो that will be equal to this number of electric field lines. So इस तरीके से आप चाहे ये लिखें चाहे ये लिखें, दोनों का मीनिंग ये है। तो वीडियो के इस पार्ट में मैं केवल आपको यहाँ ये जो मैथमेटिकल इंटरप्रिटेशन है उसी को एक्सप्लेन करने का पर्पज़ है और यही बताना चाह रहा था। लेकिन नेक्स्ट वीडियो में जो हम लोग ड्राइव करेंगे वो Gauss divergence जो थ्योरम है उसको कैसे ड्राइव करते हैं और कैसे उसको फाइंड आउट करेंगे, तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग डेरिवेशन फाइंड आउट करेंगे। आई होप कि जो इसका बेसिक आइडिया है Gauss divergence theorem का वो आपने कैच किया होगा। If you have any problem और एनी कंसेप्चुअल प्रॉब्लम और कहीं पर ऐसा लगा है कि ये कैसे एक्सप्लेन किया, तो you can ask that question from the comment box, right. So thanks for watching this video and keep sharing जहाँ पर भी आपको लगता है विद योर फ्रेंड्स।